हमें कॉर्स में स्थानिय भार्षाओं को प्रोच्छान देनी की ज़र्वत है और मुझे खुशी है कई राज्यों ने मात्रुभासा में टेक्निकल एजूकेशन मेडिकल एजूकेशन के लिए कुछ इनिसेट्व लिए है साथियों हमारे शास्त्रों में कहा गया है न्याय मुलं सुराजम श्यात अर्था किसी भी देश में सुराज का आधार न्याय होता है इसलिए न्याय जंता से जुड़ा होना चाहिए जंता की भाषा में होना चाहिए जब तक न्याय के आधार को सामानिय मानवि नहीं समखता उसके लिए न्याय और राझ की आधेश में बहुत फर्क नहीं होता है मैं इन दिनों सरकार में एक विशे पे थोड़ा दिमाग खबा रहा हूं दुनिया के तरी देशें से हैं कि जहां कानून बनाते हैं तो एक तो लीगल टर्मिनलोजी में कानून होता है लेकिन उसके साथ एक और कानून का रूप भी रखा जाता है जो लोग भाषा में होता है सामान्य मानवी की भाषा में होता है और दोनों मान्य होते हैं और उसके कारण सामान्य मानवी को कानूनी चीजों को समझने में नयाय के दरवाजे खटखटाने की ज़रूत नहीं पड़ती है हम कोशिश कर रहे हैं कि आने वाले दिनों में हमारे एक देश में भी कानून एक पूरी तरह लीगल टर्मिनलोजी हो लेकिन साथ साथ वही बात सामान्य व्यक्ति की समझ में आए उस भासा में और वो भी दोनों एक साथ एसमली में या पार्लमेंट में पारिध हो ताकि आगे चरकर के सामान्य मानवी उसके आधार पर अपनी बात रख सकता है दुनिया के कई देशों में ये परंपरा है अभी मैंने एक टोली बनाई है वो उसका अध्यान कर रही है साथियों हमारे देश में आज भी हाई कोर्ट्स और सुप्रिम कोर्ट की सारी कारवाही इंगलिश में होती है और मुझे अच्छा लगा सीजे आई ने स्वेहम ने इस विशे को स्पर्च किया तो कल अख़बारों को पॉजिटिव खबर का अफसर तो मिलेगा अगर उठा ले तो नहीं उसके लिए बहुत इंतजार करना पड़े जा साथ एक बड़ी आबाजित को न्याई प्रक्रिया से लेकर फैसलों तक को समझना मुश्किल होता है हमें इस वबस्ता को सरल और आम जंता के लिए ग्राही बनाने के जरूत है हमें कोर्ष में स्थानिय भार्षाओं को प्रोथान देने के जरूत है इसे देश के सामाजने नागरिकों का न्याय प्रणाली में भरोसा बड़ेगा वो उससे जुड़ा हुआ महसूस करेगा अब इन सबहें हमें कोशिश कर रहे हैं कि टेक्रिकल एजुकेशन और मेडिकल एजुकेशन मात्रू भाषा में क्यों नहीं होना चाहिए हमारे बच्चे जो भार जाते हैं दुनिया की वो भाषा कोशिश करते हैं पढ़कर के फिर मेडिकल कॉलेज की तो हम भारे देश पर कर सकते हैं और मुझे खुश है कि राज्यों ने मात्रू भाषा में टेक्निकल एजुकेशन मेडिकल एजुकेशन के लिए कुछ इनिसेटिव लिए हैं तो आगे चल करके उसके कारण गाओं का गरीब का बच्चा भी जो भाषा के कारण रुकामटे महसूस करता है उसके लिए सारे रास्ते खुल ढाएंगे और यह भी जाने और समाजिक न्याय के लिए लिए ल्याय पाली का तराजूर्त्क ज़ूरूद में जोती है साम्वाजी न्याय के लिए कभी भाषा भी बहुत बड़ा तारणं बन सकती है